So reproductive cycle of female primates is called menstrual cycle, यानी कि फीमेल प्राइमेट्स में ही हमें मिलेगा, प्राइमेट्स में देखने को मिलती है। Starts only after the attaining sexual maturation, यानी प्यूबर्टी के बाद में ही स्टार्ट होगा, एम्ब्रियोलॉजिकल या बर्थ टाइम पर स्टार्ट नहीं होता है। तो सबसे पहले हमारे पास आती है menstruation या फिर bleeding फेज। ऐसा क्यों? यूट्राइन वॉल का डैमेज होता है और वहां पर जो टिश्यूज डैमेज होते हैं साथ में bleeding होती है, दैट्स वाई इसे बोल दिया गया menstruation bleeding फेज, या फिर इसे शॉर्ट में बोल दिया जाता है Menses भी इसे बोल दिया जाता है, Menses. हमने देखा पिट्यूटरी हार्मोन्स के बारे में, एफएसएच और एलएच के बारे में देखा, उसके बाद हमने देखा ओवेरियन हार्मोन के बारे में, एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन के बारे में देखा। सबसे पहला इवेंट क्या हुआ, एफएसएच की वजह से यहाँ पर फॉलिकल्स का डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ था। हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग देखेंगे topic menstrual cycle. Menstrual cycle जो ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर से हमारे पास है। क्या होता है साइकिल, कौन कौन से हार्मोन्स का यहाँ पर रोल होता है और किस तरह से प्रोसेस आगे बढ़ता है। तो चलिए समझते हैं menstrual cycle के बारे में। Let's start with introduction. तो what is menstrual cycle? तो यहाँ पर हम लोग देखें, यहाँ पर एक हमें पैराग्राफ दिया गया है एनसीईआरटी में, उसके अकॉर्डिंग हम लोग देखें। So reproductive cycle of female primates is called menstrual cycle, यानी कि फीमेल प्राइमेट्स में ही हमें मिलेगा, प्राइमेट्स में देखने को मिलती है। Starts only after the attaining sexual maturation, यानी प्यूबर्टी के बाद में ही स्टार्ट होगा, एम्ब्रियोलॉजिकल या बर्थ टाइम पर स्टार्ट नहीं होता है, यानी कि चाइल्डहुड में स्टार्ट नहीं होता है, प्यूबर्टी आने के बाद स्टार्ट होगा। During ovulation only one ovum is release per menstrual cycle. एक menstrual cycle में एक मंथ में एक ही ओवम रिलीज होगा, either ovary from the each ovary, मतलब कि या तो लेफ्ट से या राइट से, एक महीने में सिर्फ एक बार होगा। यानी हम ऐसा बोल सकते हैं कि पूरे वन ईयर में ऑल्टरनेटली हमारे पास में लेफ्ट एंड राइट से one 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 by one ovum निकलते रहते हैं। The cyclic changes in the ovary and uterus during menstrual cycle are induced by change in the level of pituitary and ovarian hormones. Pituitary से निकलने वाला एफएसएच और एलएच और ओवरी से निकलने वाला एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन, इनकी वजह से ये पूरा साइकिल यहाँ पर मेंटेन होता है। In menstrual cycle the female body prepares, होता क्या है इसमें, तो फीमेल बॉडी अपनी आपको प्रिपेयर करती है फॉर ए पॉसिबल प्रेगनेंसी। पूरा जो रिप्रोडक्टिव फेज है थर्टीन ईयर से लेकर फिफ्टी ईयर तक का, थर्टी सेवन ईयर का ड्यूरेशन है, इसमें हर मंथ में ये प्रिपरेशन की जाती है। और अगर वहां पर प्रेगनेंसी नहीं आती है किसी रीजन से, does not occur, then the body aborts all the preparation, तो उस मंथ की वो प्रिपरेशन सारी अबॉर्ट कर दी जाती है और अगले मंथ के लिए फिर से वहां पर प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाती है। Restart the preparation for pregnancy again in the monthly cyclic manner. एक साइक्लिक मैनर के फॉर्म में हर महीने ये रोटेशन में ये साइकिल चलता जाता है।
Menstruation ओनली अकर्स, कब आएगी और इसका क्या कंडीशन है? If the released ovum is not fertilized, ovum fertilize नहीं हुआ, इसका मतलब वहां पर प्रेगनेंसी नहीं थी, तो इसने अपनी प्रिपरेशन को अबॉर्ट किया था और इसी वजह से menstruation आती है। पर अगर यहाँ पर ओवम फर्टिलाइज हो जाए तो क्या यहाँ पर menstruation होगी? नहीं, उस केस में menstruation स्टॉप हो सकती है। और आगे लिखा गया देखिए आप, lack of menstruation may be indicative of pregnancy, may be मतलब प्रेगनेंसी की वजह से menstruation एब्सेंट होती है, नहीं आ पाती है। पर कुछ और भी यहाँ पर रीजन हो सकते हैं प्रेगनेंसी के अलावा, जैसे कि यहाँ पर मेंशन किया गया स्ट्रेस या फिर पुअर हेल्थ। इनमें क्या होता है, इनमें हो जाता है हार्मोनल इंबैलेंस, और हार्मोनल इंबैलेंस की वजह से भी यहाँ पर menstruation कुछ मंथ्स में स्टॉप हो सकती है। तो या तो प्रेगनेंसी से स्टॉप होती है या फिर इस तरह की सिचुएशन से स्टॉप होती है। दैट्स वाई ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी गई है, lack of menstruation may be, may be word लगाया गया है इंडिकेटिव ऑफ प्रेगनेंसी। तो क्लियर, और हार्मोनल इंबैलेंस की वजह से भी जो है menstruation स्टॉप हो सकती है। चलिए आगे देखें, ये हमारे पास एनसीईआरटी का डायग्राम। इस डायग्राम को हम लोग थ्री डिफरेंट पार्ट्स में देखेंगे, जैसे कि हमारे पास ये menstruation फेज है, follicular phase है और यहाँ पर हमारे पास में luteal phase है। तो अलग-अलग इनको तीन पार्ट्स में हम लोग डिवाइड करके फिर समझ, समझते हैं। चलिए करें स्टार्ट। तो सबसे पहले हमारे पास आती है menstruation या फिर bleeding फेज। ऐसा क्यों? यूट्राइन वॉल का डैमेज होता है और वहां पर जो टिश्यूज डैमेज होते हैं साथ में bleeding होती है, दैट्स वाई इसे बोल दिया गया menstruation bleeding फेज, या फिर इसे शॉर्ट में बोल दिया जाता है Menses भी इसे बोल दिया जाता है Menses. तो वन टू फाइव डेज का यहाँ पर ड्यूरेशन रहता है। चलिए देखें हार्मोनल चेंजेस क्या क्या होंगे और ओवरियन चेंजेस क्या क्या होंगे और साथ में uterus में चेंजेस क्या होंगे, बिकॉज यहाँ पर तीन ऑर्गन का आपस में एक कोऑर्डिनेशन चल रहा है। पिट्यूटरी का, पिट्यूटरी से आ रहा है F S H L H, ovary से रिलीज हो रहे हैं ओवेरियन हार्मोन प्रोजेस्टेरोन एस्ट्रोजन, और uterus वॉल पर भी कुछ चेंजेस आ रहे हैं। तो ओवरी के अंदर क्या चेंजेस आएंगे और uterus के अंदर क्या चेंजेस आएंगे, वही चेंजेस हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं with the help of hormones. तो हार्मोनल चेंजेस क्या क्या है, तो सबसे पहले हम बात करें यहाँ पर दो हार्मोन के बारे में, एफ एस एच एल एच। तो ये देखिए यहाँ पर आप जो रेड कलर में हमारे पास है वो एफ एस एच है और जो हमारे पास में ग्रीन कलर में है वो है एल एच। तो एफ एस एच का जब लेवल ज़्यादा है तो क्या होता है, यहाँ पर फॉलिकल्स का डेवलपमेंट करता है। नाम क्या है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। तो फॉलिकल को डेवलप करेगा, प्रीमोर्डियल फॉलिकल से प्राइमरी फॉलिकल बनेंगी, further secondary follicle and further आगे टर्शरी फॉलिकल बनती चली जाती है। अब अगर हम बात करें यहाँ पर ओवेरियन हार्मोन्स की, ओवेरियन हार्मोन कौन कौन से हैं, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन। अब यहाँ पर एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन का दोनों का लेवल अभी कम है, तो टोटल क्या हो रहा है, फॉलिकल बन रही है। और प्रोजेस्टेरोन कम होने की वजह से uterus में क्या होगा, uterus में हो रहा है कुछ डैमेज, यानी कि यहाँ पर uterus की वॉल को यहाँ पर डैमेज किया जा रहा है। That's why it is known as menses या फिर menstruation या फिर bleeding फेज, क्योंकि यहाँ पर ब्लड भी निकलता है। तो ड्यूरेशन क्या हो गया, one to five days. Forty to eighty M L blood यहाँ पर लॉस हो सकता है पर साइकिल इसमें। तो initial part of the menstrual cycle is menstruation of bleeding phase और bleeding phase, duration one to five. क्या हुआ, फॉलिकल बनना स्टार्ट हो रही है और साथ साथ में uterus की जो वॉल है वो डैमेज हो रही है। What is the reason?
फॉलिकल बनने का रीजन है एफएसएच का लेवल ज्यादा है, और uterus वॉल डैमेज होने का रीजन क्या है, प्रोजेस्टेरोन, प्रोजेस्टेरोन का लेवल बहुत ज्यादा कम है, मेंटेन नहीं कर पा रहा। आगे क्या होगा, अगली फेज क्या है, तो चलिए देखें। अगली फेज हमारे पास आती है जो कि सिक्स डे से स्टार्ट होती है लगभग। तो follicular phase, वाई यहाँ पर प्राइमरी फॉलिकल से further secondary, tertiary, Graafian follicle बनेंगे, दैट्स वाई बोल दिया गया follicular phase. Proliferative phase बोल दिया गया, क्यों? क्योंकि uterus की वॉल का यहाँ पर प्रोलिफरेशन होगा और एस्ट्रोजन की वजह से होगा और ovulation से पहले होगा। तो ये सारे नाम हमें समझ में आए। अब हार्मोनल क्या-क्या चेंजेस होने वाले हैं देखिए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ रहा है। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि हमने देखा था एफएसएच की वजह से क्या हुआ था, एफएसएच की वजह से यहाँ पर फॉलिकल बनी, तो ये हमारे पास में प्राइमरी के बाद में सेकेंडरी फॉलिकल, टर्शरी फॉलिकल, और जब टर्शरी फॉलिकल बनी तो इसने यहाँ पर इसकी एक लेयर थी theca interna, theca interna, theca interna से रिलीज हो जाता है एस्ट्रोजन, और ये एस्ट्रोजन बढ़ने लगता है। और इसके बढ़ने से क्या होगा, इसके बढ़ने से देख रहे हैं आप लोग यहाँ पर एस्ट्रोजन की वजह से ये यूट्राइन वॉल भी यहाँ पर डेवलप हो रही है, इसका डेवलपमेंट हो रहा है, इसीलिए इसको नाम दिया गया था proliferative phase. So clear, estrogen क्यों बढ़ा? एस्ट्रोजन बढ़ा एफएसएच की वजह से फॉलिकल बनी, फॉलिकल की जो लेयर थी उसने यहाँ पर प्रोजेस्टेरोन को रिलीज किया, सॉरी एस्ट्रोजन को रिलीज किया थीका इंटरना ने, और एस्ट्रोजन की वजह से यहाँ पर uterus वॉल का यहाँ पर डेवलपमेंट चल रहा है। जब यहाँ पर ट्वेल्थ डे आता है, ट्वेल्थ डे, इसमें हाईलाइट कर दूं यहाँ पर, ट्वेल्थ डे आते आते क्या होता है, ट्वेल्थ डे आते आते एस्ट्रोजन अपना पॉजिटिव फीडबैक देता है। तो यहाँ पर एस्ट्रोजन जब अपना पॉजिटिव फीडबैक देगा तो क्या होगा, एस्ट्रोजन का यहाँ पर लेवल बढ़ जाएगा। तो देख रहे हैं आप यहाँ पर एक बहुत ही तेजी से यहाँ पर पीक आ रहा है, ये देखिए काफी ज्यादा पीक बन गया, और इसकी वजह से, इस पॉजिटिव फीडबैक की वजह से यहाँ पर एलएच और एफएसएच में भी सर्ज आ जाता है, एफएसएलएच में भी सर्ज आ गया, और एलएच के सर्ज की वजह से क्या हो गया, इसकी वजह से हो जाता है ovulation. ovulation तो रिलेशन समझ में आ रहा है हमारा। सबसे पहले हम बात करते हैं एफएसएच के बारे में। एफएसएच की वजह से बनी फॉलिकल्स, फॉलिकल ने रिलीज किया एस्ट्रोजन, और एस्ट्रोजन ने क्या किया, इसने प्रोलिफरेशन किया किसका, प्रोलिफरेट कर दिया किसे, यूट्राइन वॉल को। तो ये हमारा रिलेशन चल रहा है, और इसी के, इसी के पॉजिटिव फीडबैक की वजह से क्या हो गया, यहाँ पर सर्ज आया, एलएच सर्ज आया, और एलएच सर्ज की वजह से हो गया था, इसकी वजह से हो गया था ovulation, ovulation. तो ये हमने यहाँ पे स्टेप देखे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ovulation के बाद क्या होगा, ovulation मतलब रप्चर्ड फॉलिकल से सेकेंडरी साइड बाहर आ जाएगा। luteal phase आती है हमारे पास में ovulation के बाद में, luteal phase. ल्यूटियल क्यों, कॉर्पस लूटियम बनने की वजह से। सिक्रेटरी क्यों बोला गया, सिक्रेटरी नेचर होता है endometrium का, इस वजह से। प्रोजेस्टेरोन की वजह से होगा, यहाँ पर मेनली प्रोजेस्टेरोन वर्क करेगा। जैसे follicular phase में एस्ट्रोजन का पीक था वो डोमिनेंट था, इस तरह यहाँ पर प्रोजेस्टेरोन का पीक आएगा, और ovulation के बाद में है इसलिए नाम क्या रख दिया, पोस्ट ओवुलेटरी फेज। तो चलिए देखें, एफएसएच एलएच कम हो चुके हैं सर्ज के बाद में, यहाँ पर सर्ज चल रहा था, यहाँ पर कम हो चुके हैं, अपने लेवल पर आ चुके हैं वापस ओरिजिनल लेवल पर। और रप्चर्ड फॉलिकल से बना corpus luteum, corpus luteum release करेगा प्रोजेस्टेरोन और थोड़ा बहुत एस्ट्रोजन। तो कॉर्पस लूटियम के प्रोजेस्टेरोन रिलीज करने की वजह से हम क्या देखेंगे, ये देखिए क्या हुआ, इसके प्रोजेस्टेरोन रिलीज करने की वजह से प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ गया। क्लियर? तो कॉर्पस लूटियम ने जो प्रोजेस्टेरोन रिलीज किया था उससे इसका लेवल बढ़ा और साथ साथ में कुछ अमाउंट में एस्ट्रोजन भी यहाँ पर रिलीज किया जाता है कॉर्पस लूटियम से। तो टू पीक हमें मिलते हैं एस्ट्रोजन की पूरी साइकिल में। एक हमें थर्टीन डे पर हमें पीक मिला था एस्ट्रोजन का जब पॉजिटिव फीडबैक गया, और एक हमें मिल रहा है लगभग लगभग ट्वेंटी सेकेंड डे के आसपास हमें यहाँ पर पॉजिटिव फीडबैक मिल रहा है एस्ट्रोजन का। अब आगे बढ़े तो कॉर्पस लूटियम जो है, अगर ये यहाँ पर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो कॉर्पस लूटियम मेंटेन नहीं रहेगी, डीजनरेट हो जाएगी, और डीजनरेट होते होते छोटा सा स्ट्रक्चर बन जाएगा, इसे हम बोलते हैं corpus albicans. Now progesterone will be absent in this structure. अब ये प्रोजेस्टेरोन सीक्रेट नहीं कर सकता। तो जब प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ा तो uterus की वॉल मेंटेन रही, और जब प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम होता चला गया तो क्या होगा, उसकी वजह से हमारे पास जो uterus वॉल है वो डैमेज होना स्टार्ट हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर ये यहाँ पर बड़ी बढ़ती चली गई थी और ट्वेंटी सेकेंड डे के आसपास जब यहाँ पर फीडबैक गया, इसे पता लगा कि यहाँ पर फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, स्पर्म का कॉन्टेक्ट नहीं हुआ ओवम, ओवम के साथ में, तो ये डीजनरेट होना स्टार्ट हो जाएगा। और क्या होगा, वॉल भी हमारे पास धीरे धीरे डीजनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो it all depends on the progesterone level. Progesterone का लेवल कम होने से वॉल भी डैमेज हो गई, प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ता था तो ये मेंटेन रहती थी। तो वॉल को बनाया किसने? वॉल को बनाया था एस्ट्रोजन ने, प्रोलिफरेशन किया था, उसे मेंटेन किसने किया? उसे मेंटेन किया था प्रोजेस्टेरोन ने। एस्ट्रोजन ने बनाया और प्रोजेस्टेरोन ने मेंटेन किया। और जब कॉर्पस लूटियम डैमेज हो गया, प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम होता चला गया, तो क्या होगा, उस केस में हमारे पास जो हमारे पास uterus वॉल है वो भी धीरे धीरे डैमेज होने स्टार्ट हुई। और 28 डे आते आते, 28 डे आते आते जब कॉर्पस अल्बिकन्स बन चुका है, निल अमाउंट ऑफ प्रोजेस्टेरोन, इस केस में क्या होगा, इस केस में uterus वॉल डैमेज होना स्टार्ट हो जाएगी। यानी अगला जो डे आएगा 28 के बाद के जो डेज आएंगे वो जाएंगे 1 2 3 एंड सो ऑन, यानी कि अगली साइकिल स्टार्ट और Menses वाला फेज आ जाएगा, वापस से वॉल का डैमेज होना, bleeding होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से ये साइकिल हमारे यहाँ पास चलता रहता है। ठीक है, चलिए अब एक कंप्लीट डायग्राम इसको दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं, क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। हमने देखा पिट्यूटरी हार्मोन्स के बारे में, एफएसएच और एलएच के बारे में देखा, उसके बाद हमने देखा ओवेरियन हार्मोन के बारे में, एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन के बारे में देखा। सबसे पहला इवेंट क्या हुआ, एफएसएच की वजह से यहां पर फॉलिकल्स का डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ था, क्लियर। और ओवरी में क्या हुआ था, ओवरी में अभी हमारे पास एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन दोनों के लेवल कम थे फर्स्ट 5 डेज में, तो इस वजह से क्या हो गया था, वॉल डैमेज होना स्टार्ट हो गई थी, ये वॉल डैमेज हो रही थी, यानी कि menstruation फेज चल रहा था।
आफ्टर दैट सिक्स डे से हम लोग काउंट करें तो क्या हुआ, यहाँ पर डेवलप होती जा रही है फॉलिकल्स। जब यहाँ पर फॉलिकल डेवलप हुई, थीका इंटरना बनी उसके अंदर, इसने रिलीज कर दिया एस्ट्रोजन, और एस्ट्रोजन जैसे जैसे एस्ट्रोजन बढ़ता चला जा रहा है हमारी uterus वॉल भी यहाँ पर डेवलप होती जा रही थी। ट्वेल्व डे आते आते क्या हुआ, इस एस्ट्रोजन ने दिया अपना पॉजिटिव फीडबैक। पॉजिटिव फीडबैक देने से एस्ट्रोजन का भी सर्ज आया और साथ साथ इसी की वजह से एलएच और एफएसएच में भी सर्ज आया, और एलएच के सर्ज की वजह से हो गया था ovulation. एलएच के सर्ज की वजह से हो गया था ovulation. तो 14 डे पर हमें क्या देखने को मिला, 14 डे पर हमें देखने को मिला ovulation. और ovulation के बाद में हमारे पास आई luteal phase या फिर secretory phase, और इसमें क्या हुआ, कॉर्पस ल्यूटियम डेवलप हुआ। कॉर्पस ल्यूटियम डेवलप होने से हमारा ये जो प्रोजेस्टेरोन का लेवल है वो बढ़ता चला गया, और इसने रिलीज किया था कुछ मात्रा में एस्ट्रोजन, तो उसका भी लेवल बढ़ा। और 23 डे आते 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 यहाँ पर अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, कंडीशनल केस है ये, अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ तो उस केस में प्रोजेस्टेरोन का लेवल वापस कम होता चला जाएगा, क्योंकि कॉर्पस एल्बिकेंस प्रोजेस्टेरोन रिलीज नहीं कर पाएगी। और ये देखिए आप, वॉल भी डैमेज होती चली गई। और यहाँ पर हम देख रहे हैं इस जगह पर हमें वापस से डे वन मिल चुका है, यानी कि rupturing of, sorry damage of uterine wall यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरह से साइकिल हमारे पास चलता रहता है। चलिए कुछ और इंफॉर्मेशन के बारे में। ह्यूमन बींग्स में menstruation साइकिल का ड्यूरेशन क्या होता है, जैसे आपको मैंने बताया प्यूबर्टी के टाइम पर स्टार्ट होती है, उसे हम बोलते हैं मेनार्के, यानी कि थर्टी, थर्टीन ईयर्स में ये स्टार्ट हो जाएगी मेनार्के पर, और थर्टी सेवन ईयर्स तक, यानी कि थर्टीन के बाद थर्टी सेवन ईयर्स लगभग पचास साल तक, मेनोपॉज तक, फिफ्टी ईयर्स तक क्या होगा, ये यहाँ पर रिप्रोडक्टिव फेज रहती है, यानी कि menstrual cycle एक वुमन में कंटिन्यूस थर्टी सेवन ईयर तक चलती है। तो इसको स्टार्टिंग को क्या बोला हमने, menarche, initiation of menstrual cycle menarche. और जब ये स्टॉप हो गई थी, सीज हो गई थी, उसको हमने क्या बोल दिया, मेंस्ट्रुअल मेनोपॉज। जब सीज हो जाती है फिफ्टीन ईयर में तो उसे हम बोल देते हैं मेनोपॉज, जब इनिशिएट होती थी प्यूबर्टी उसे हम बोलते हैं मेनार्के। चलिए कुछ क्वेश्चन कर लें इस पर बेस्ड, menstrual cycle पर बेस्ड। हमने हार्मोन समझे थे, तो मैंने यहाँ पर कुछ क्वेश्चन हार्मोन बेस्ड ही लिए हैं, तो ध्यान से इसे हम लोग अटेम्प्ट करेंगे। पहला question, level of which hormone reaches peak during follicular phase of menstrual cycle. कौन सा यहाँ पर जो है पीक पर पहुंचता है, अच्छे से याद है, एस्ट्रोजन का जाता था पॉजिटिव फीडबैक, तो एस्ट्रोजन भी यहाँ पर पीक पर जाता था, साथ साथ में हमारे पास में एफएसएच और एलएच का भी पीक जाता था। ऑप्शन देखते हैं हम लोग, पहला दिया गया है एस्ट्रोजन, जी हाँ सही है, अभी तक सही है। दूसरा भी देख ले, प्रोजेस्टेरोन एंड एस्ट्रोजन गलत हो जाएगा, एलएच हार्मोन एंड एचसीजी गलत हो जाएगा, एफएसएच एंड प्रोजेस्टेरोन गलत हो जाएगा। अगर यहां पर एफएसएच एंड एलएच होता तो इसे हम लोग सही मान सकते थे, पर ऐसा कॉम्बिनेशन नहीं दिया गया है। तो अब हमारे पास बेस्ट ऑप्शन क्या बचा, हमारे पास बेस्ट ऑप्शन बचा एस्ट्रोजन। सो आंसर हमारा हो जाएगा एस्ट्रोजन। ये देखिए आंसर हो गया हमारा एस्ट्रोजन। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। Menstruation is initiated by a sudden release of FSH from the anterior pituitary. Menstruation initiate कैसे होता था, अभी अभी हमने साइकिल देखा था, जब प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम हो जाता था, lack of progesterone, that's why जब कॉर्पस एल्बिकेंस बनता था तब। तो क्या पहला ऑप्शन सही होगा? Sudden release of FSH, no, गलत। लैक ऑफ प्रोजेस्टेरोन, आ गया वो point, lack of progesterone due to the degeneration of the corpus luteum, बिल्कुल सही आंसर हमारा ऑप्शन टू यहां पर सही हो जाएगा। प्रोजेस्टेरोन कम होने की वजह से ही तो मेंटेन नहीं हो पाती थी वॉल और डैमेज हो जाती थी, and it is it causes the menses phase of the menstrual cycle. So answer would be two. अगला क्वेश्चन देखिए, no new follicles develop in the luteal phase. कोई नई फॉलिकल नहीं बनती है menstrual cycle में, क्यों? luteal phase में जब 14 डे पर ovulation हो जाता है, उसके बाद में जो बाद का फेज है 15 टू 20 डेज का फेज, वहां पर नई फॉलिकल क्यों नहीं बनती है? हमें अच्छे से पता है 14 डे पर एफएच और एलएच का सर्ज हुआ था और उसके बाद में वो वापस अपने बिलो वाले लेवल पर चले जाते थे, तो लो लेवल होता था एफएच एलएच का, इस वजह से यहाँ पर फॉलिकल नहीं बनती थी। चलिए ऑप्शन देखें, पहला follicle do not remain in the ovary after ovulation, गलत, wrong answer. FSH level are high in the luteal phase, नहीं, अगर ऐसा होगा तो ovulation हो जाएगा, यानी कि फॉलिकल बन जाएगा। LH levels are high in the luteal phase, नहीं, ऐसा होने पर भी वहां पर ल्यूटिनाइजिंग से भी हो सकता था। और चौथा ऑप्शन हमारे पास में है both FSH and LH level are low in the luteal phase, बिल्कुल सही। 14 डे पर जब हमारे पास एफएच और एलएच का सर्ज आया था, क्या हुआ उसके बाद में? उसके बाद में इनका लेवल कम हो गया था। तो आंसर 4 हमारे पास यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। So answer would be both FSH LH levels are low in the luteal phase. तो ये देखिए, ये हमारे पास आ गया आंसर 4।